दो जून 1947 जब दिल्ली के एक कमरे में करीब दर्जन भर लोग मिलकर करोडों लोगों का भविश्या लिखने जा रहे थे करीब डेड़ दशक से मुस्लिम लीग जिस पाकिस्तान की रट लगा रही थी वो आज कागजों में उनके सामने सच होने जा रहा था सिर्फ दो हफ्तों में भारत के खंडित होने की योजना पर मोहर लग गई भगवान राम के बेटे लव का बसाया लाहौर धाकेश्वरी माता का तीर्थ धाका गुरु नानक देव जी का जन्मस्थान ननकाना अब दो टुकडों में बटने जा रहा था और अगर कोई इस विभाजन की योजना से अनिभिग्य था तो वो थी भारत की मासूम और निर्दोश जन था जिस पर ये विभाजन कहर बन कर तूटने वाला था 1947 को अंग्रेजों द्वारा किया विभाजन देश का पहला विभाजन नहीं था अंग्रेज इससे पहले 1905 में भी बंगाल का विभाजन कर चुके थे लेकिन उस विभाजन का पहले बंगाल में और फिर पूरे देश में इतना मुखर विरोध हुआ कि अंग्रेजों को 1911 में अपना फैसला वापस लेना पड़ा था विभाजन का जो काम अंग्रेज 1905 में नहीं कर पाए वो 1947 में करने में कैसे सफल होगा तो जो बात 1905 के बंगाल को 1947 के भारत से अलग बनाती है वो है कॉंग्रेस पार्डी मुस्लिम लीग और भारतिय कम्यूनिस्ट 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध के बीच 1906 में मुस्लिम लीग का जन्म संयुक्त बंगाल के ढाका में हुआ बंग भंग आंदोलन के बाद जन्मी मुस्लिम लीग ने 1909 में मारले मिंटो सुधार के नाम पर प्रथक निर्वाचन प्रणाली मांग से शुरू करके अगले 30 साल में अलग इस्लामिक राष्ट्र पाकिस्तान के नाम पर भारत को मजभब के नाम पर बांट कर रख दिया 1920 के तुर्की के खलीफा के समर्थन में चलाए गए कॉंग्रेस के खिलाफत आंदोलन ने मुस्लिम कट्टर पंथियों को यकीन दिला दिया कि वे अपनी गैर जरूरी मांग पर भी कॉंग्रेस के नित्रत्व को मना सकते हैं इसके बाद 1930 में अलामा एकबाल ने पहली बार मुस्लिम लीग के अधिवेशन में अलग इसलामिक राश्ट्र की रूप रिखा रखी एकबाल की कल्पना के इस अलग इसलामिक देश के लिए पाकिस्तान नाम सबसे पहले चौधरी रहमत अली ने प्रयोग किया जब 1933 के तीसरे गोल में सम्मेलन में चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान अभी नहीं तो कभी नहीं नाम के पर्चे बाटे और करीब साथ साल बाद 1940 में लाहॉर अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने पहली बार पाकिस्तान नाम के अलग इसलामिक देश का प्रस्ता अपास किया और 1947 में तस लाख लोगों की लाश पर चड़कर एक अलग इसलामिक देश बना लिया और जिस भारत ने 1905 में बंगाल का विभाजन नहीं होने दिया वो भारत 1947 में भारत विभाजन नहीं रोप पाया क्योंकि कॉंग्रेस के जिन नेताओं पर लीग के सामने खड़े होने की जिम्मेदारी थी उन्होंने अंत समय में बिना भारत के लोगों को विश्वास में लिये विभाजन का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया देश तोडने के स्खेल में एक हिस्सा भारत के कम्यूनिस्टों ने भी नभाया जब कम्यूनिस्ट निताओं ने भारत को 14 राष्टों का सम्हू बताते हुए भारत वे भाजन को मुस्लिम राष्ट्र के आत्म निर्णय का अधिकार पता दिया साल 1945 में अग्रणी कम्यूनिस्ट सधान्त का कॉमरेट जी अधिकारी ने मुस्लिम लीग की मांग को न्याय संगत बताते हुए एक फिसिस दी उनके शब्दों में 1940 से कम्यूनिस्ट पार्टी ने ये देखना शुरू कर दिया कि तथाकते सामप्रदाइक समस्या वास्तव में बढ़ती राष्ट्रियताओं की समस्या है जिसे आत्म निर्णय के अधिकार के माध्यम से हल किया जा सकता है यदि हम इसके प्रगती शील सार को देखें तो पाकिस्तान की मांग वास्तव में पंजाब, पठान, सिंध, वलुचिस्तान और पूर्वी प्रांतों की मुस्लिम राष्ट्रियताओं के शेत्रों के आत्म निर्णय के अधिकार की मांग है जब देश का विभाजन हकीकत बनना तै हो गया, तब सर रेड क्लिफ को भारत और पाकिस्तान की सरहत तै करने की जिम्मेदारी सौपी गए रेड क्लिफ इससे पहले कभी भारत नहीं आये थे उन्हें भारत की सांस्कृतिक विरासत, सभ्यता, मूल्यों, तीर्थों के विशे में कोई जानकारी नहीं थी तीन सप्ता हमें तै कर लिया गया कि कौन सा हिस्सा पाकिस्तान कहलाएगा और कौन सा हिस्सा हिंदुस्तान सदियों से एक जैसे इतिहास, हाशा, बोली, खान-पान लिये रह रहे लोग, गाउं और शहर रातो रात दो देश बन गए करीब डेड़ करोड़ लोग रातो रात बेघर हो गए और करीब दस लाख से अधिक लोग इस विभाजन के नाम पर काल के गाल में समा गए ये विभाजन जिसने आगे चल कर पूरवी पाकिस्तान में एक नए नरसनहार को जन्म दिया शहर के शहर रातो रात खंडर में बदल गए, शहर दर शहर, दंगे और आखजनी शुरू हो गए वो लोग जो हवेलियों में रहते थे, वो अब रातो रात रिफ्यूजी बन चुके थे अपना सब कुछ लुटा कर लोग सड़ी गर्मी और बरसात में मीलों तक पहले काफिले, हजारों की तादात में अपनी जान बचा कर चले आ रहे थे सबसे बुरा हाल महिलाओं का हुआ, जिनने इस विभाजन की सबसे क्रूर कीमत चुकानी पड़ी सैंक्डों महिलाओं का परहन और बलातकार किया गया 1940 के दशक में भारत की ही भाती नरसनहार जहिलने वाले यहूदियों की विभीशका को आज पूरा संसार जानता है लेकिन इस विभाजन की कभी न भूली जा सकने वाली त्रासदी को भारत की ही पूर्व की सरकारों ने कभी याद करने की कोशिश नहीं की विभाजन विभीशका दिवस, 14 अगस्त का दिन विभाजन विभीशका का स्मरण करने का दिन है 14 अगस्त का दिन अटल जी की इन पंक्तियों को दोहराने का दिन है